हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो आइए बच्चों, आज के अध्याय में हम पढ़ने जा रहे हैं क्रिया के विषय में। तो क्रिया को जानने के लिए चित्रों को माध्यम बनाते हैं। सामने तीन चित्र हैं हमारे। पहले चित्र में क्या वाक्य है कि महक चित्र बना रही है। दूसरे चित्र में पक्षी चहचहा रहे हैं और तीसरे चित्र में चाचा जी अखबार पढ़ रहे हैं। तो बच्चों, इन वाक्यों में जो शब्द आ रहे हैं, जैसे कि बना रही है, चहचहा रहे हैं, तब पढ़ रहे हैं, इससे किसी काम के करने का बोध हो रहा है, यानी कि किसी काम के करने का हमें पता चल रहा है। तो ये सभी शब्द क्रिया है। आगे और चित्र हैं, उनको देखते हैं। जैसे पहले चित्र में खिड़की खुली है, जूही का जन्म कोलकाता में हुआ था, सूरज उग रहा है। तो बच्चों, इन चित्रों में जो शब्द हैं, जैसे खुली है, हुआ था तथा उग रहा है, से किसी काम के करने का बोध नहीं हो रहा है, यानी कि हमें नहीं पता लग रहा है इसमें कुछ काम हुआ है, बल्कि काम के होने का बोध हो रहा है, यानी कि काम तो हुआ ही है। तो ये भी सभी शब्द क्या हैं? क्रिया है। तो इस प्रकार जिन शब्दों से किसी काम के करने अथवा होने का बोध होता है, उन्हें क्रिया कहते हैं। इसमें विशेष बात है जानने वाली, वो ये है कि क्रिया के बिना कोई भी वाक्य पूर्ण नहीं होता। अब क्रिया तो हमने समझ ली, अब धातु को जानना भी बहुत जरूरी है। अर्थात क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। क्रिया के विविध रूप धातु से ही बनते हैं। जैसे लिख धातु से लिखा, लिखना, लिखूंगा, लिखो, लिखिए आदि क्रियाएं बनेंगी। अर्थात एक धातु से कई क्रियाएं बन जाती हैं। चलिए अब बढ़ें क्रिया के भेद की ओर। तो क्रिया के भेद दो आधारों पर किए जाते हैं। पहला है कर्म के आधार पर, दूसरा प्रयोग के आधार पर। पहला कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। सबसे पहले जानेंगे हम अकर्मक क्रिया क्या है। तो बच्चों, अकर्मक क्रिया का अर्थ है कर्म के बिना क्रिया, अर्थात इसमें कर्म नहीं होता। अर्थात जिन क्रियाओं में कर्म नहीं पाया जाता है उन्हें अकर्मक क्रियाएं कहते हैं। जैसे कि हमारे सामने दो चित्र दिए गए हैं, इनमें कौन से वाक्य हैं उन्हें जान लेते हैं हम। पहले चित्र में हर्ष सो रहा है और दूसरे चित्र में हिमांक नहा रहा है।
तो बच्चों, इन वाक्यों में जो शब्द आए हैं, जैसे सो रहा है तथा नहा रहा है, क्रियाओं के साथ कर्म नहीं है, अतः यह अकर्मक क्रियाएँ हैं। दूसरा है सकर्मक क्रिया, अर्थात सकर्मक क्रिया का अर्थ है कर्म के साथ क्रिया, अर्थात जिन क्रियाओं में कर्म पाया जाता है उन्हें सकर्मक क्रियाएँ कहते हैं। जैसे मम्मी खाना बना रही है, पापा फल खरीद रहे हैं। तो बच्चों, इनमें कुछ शब्द ऐसे आए हैं जैसे बना रही है तथा खरीद रहे हैं, क्रियाओं के साथ खाना व फल कर्म आया है, अतः यह सकर्मक क्रियाएँ हैं। सकर्मक क्रियाएँ भी दो प्रकार की होती हैं, एक कर्मक क्रिया और द्विकर्मक क्रिया। एक कर्मक क्रिया क्या है? नाम से ही पता लग रहा है, जिन क्रियाओं में केवल एक कर्म होता है एक कर्मक क्रियाएँ कहलाती हैं। जैसे विशाल दूध पीता है, इसमें दूध कर्म है। निखिल पुस्तक पढ़ रहा है, इसमें पुस्तक एक कर्म है। दूसरा होता है द्विकर्मक क्रिया, अर्थात जिन क्रियाओं में दो कर्म होते हैं वे द्विकर्मक क्रियाएँ कहलाती है। जैसे मैंने भिखारी को भोजन दिया, इसमें भिखारी और भोजन दो कर्म है, तो ये द्विकर्मक क्रिया का उदाहरण है। माँ बच्चे को दूध पिलाती है, तो बच्चे और दूध, इसमें दो कर्म आए हैं, तो ये भी द्विकर्मक क्रिया का उदाहरण है। अब इसमें विशेष बात है जिन्हें जान लेना जरूरी है, वो बात यह है कि क्रिया के साथ क्या, किसको और किसे लगाकर प्रश्न करने पर यदि उसका उत्तर प्राप्त नहीं होता है तो वह अकर्मक क्रिया होती है, और क्रिया के साथ क्या, किसको और किसे लगाकर प्रश्न करने पर यदि उसका उत्तर प्राप्त होता है तो वह सकर्मक क्रिया होती है। चलिए अब जानें प्रयोग के आधार पर क्रिया के भेद। तो बच्चों, प्रयोग के आधार पर क्रिया के पाँच भेद होते हैं: सामान्य क्रिया, संयुक्त क्रिया, नामधातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया और पूर्वकालिक क्रिया। इन्हें भी जान लेते हैं हम। सबसे पहले जानेंगे हम सामान्य क्रिया क्या है। बच्चों, जिन वाक्यों में केवल एक ही क्रिया का प्रयोग किया जाता है वहां सामान्य क्रिया होती है। जैसे कैलाश बाजार गया, यहाँ एक ही क्रिया आई है, गया। बाहर मत जाना, एक ही क्रिया है, जाना, तो ये सामान्य क्रिया है। दूसरा है संयुक्त क्रिया, अर्थात जब दो या दो से अधिक क्रियाएँ मिलकर एक पूर्ण क्रिया का बोध कराती है तो उसे संयुक्त क्रिया कहते हैं। जैसे मम्मी मंदिर से लौट आई, इसमें दो क्रिया है, लौट और आई, और एक ही क्रिया बन गई, तो ये संयुक्त क्रिया। विपुल आ गया, इसमें आ और गया दो क्रिया आपस में मिलकर एक वाक्य को पूर्ण कर रही है, तो ये संयुक्त क्रिया का उदाहरण है। इसमें भी एक विशेष बात है कि संयुक्त क्रिया में पहली क्रिया मुख्य तथा दूसरी क्रिया सहायक अथवा गौण होती है। ये इसकी खास बात है। अब आते हैं हम नाम धातु क्रिया पर।
बच्चों, जो क्रियाएँ संज्ञा, सर्वनाम तथा विशेषण शब्दों से बनाई जाती है, उन्हें नाम धातु क्रियाएँ कहते हैं। जैसे हाथ एक संज्ञा शब्द है, इससे नाम धातु क्रिया बना हथियाना, अपना सर्वनाम शब्द है, नाम धातु क्रिया बना अपनाना। गर्म एक विशेषण शब्द है, इससे नाम धातु क्रिया बना गरमाना। चौथा है प्रेरणार्थक क्रिया। जो क्रियाएँ कर्ता स्वयं ना करके किसी अन्य व्यक्ति को करने के लिए प्रेरित करता है, उन्हें प्रेरणार्थक क्रियाएँ कहते हैं। जैसे अध्यापक छात्रों से निबंध लिखवाते हैं, इसमें अध्यापक ने स्वयं काम नहीं किया, प्रेरणा दी उन्हें लिखने के लिए, तो ये प्रेरणार्थक क्रिया है। शीला नौकरानी से कपड़े धुलवाती है, शीला ने स्वयं काम नहीं किया, नौकरानी से करवाया, इसलिए ये प्रेरणार्थक क्रिया का उदाहरण है। अगला है पूर्वकालिक क्रिया। किसी वाक्य में मुख्य क्रिया से पूर्व प्रयुक्त होने वाली अन्य क्रिया को पूर्वकालिक क्रिया कहते हैं। जैसे बासु शेर को देखकर डर गया, प्रणय नहाकर पूजा करने गया, तो इसमें देखकर और नहाकर पूर्वकालिक क्रिया है। बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको क्रिया अच्छे से समझ में आई होगी, लेकिन एक बार आपके अभ्यास के लिए इसे दोहरा लेते हैं। जिन शब्दों से किसी काम के करने या होने का बोध हो उन्हें क्रिया कहते हैं। कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद होते हैं, अकर्मक तथा सकर्मक क्रिया। प्रयोग के आधार पर क्रिया के पांच भेद होते हैं, सामान्य, संयुक्त, नाम धातु, प्रेरणार्थक तथा पूर्वकालिक क्रिया। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये अध्याय अच्छे से समझ में आया होगा। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।